दोस्तों, अगर आप भी रोहित शर्मा और महेंद्र सिंह धोनी को दुनिया का सबसे महान खिलाड़ी और कप्तान मानते हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, बांग्लादेश के खिलाफ मोहम्मद Rizwan ने शतक ठोक अपनी बातों से जीत लिया करोड़ों क्रिकेट प्रेमियों का दिल। बांग्लादेश में हुए हिंसा पर मोहम्मद Rizwan ने दिया एक ऐसा बयान जिसे सुन हर कोई हो गया हैरान और बजा दिया पूरे क्रिकेट जगत में डंका। तो आखिर कैसे मोहम्मद Rizwan ने अपने बल्ले से तांडव मचाकर पहले ही टेस्ट मैच में ठोका शतक। शतक के बाद क्या कुछ Rizwan ने कहा और क्यों उनका बयान हो रहा है वायरल, सब कुछ तो हम आपको जल्द सुनाएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है मोहम्मद Rizwan और रोहित शर्मा में से कौन है खतरनाक खिलाड़ी, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, T20 world cup के बाद अब सभी टीमें सफ़ेद जर्सी में नजर आ रही हैं। जी हां, इस मुकाबले में बांग्लादेश की टीम ने टॉस जीतकर पाकिस्तान को उनके घर में पहले बल्लेबाजी करने के लिए आमंत्रित किया और खुद गेंदबाजी करने का फैसला किया, क्योंकि बांग्लादेश के गेंदबाजों ने 16 रनों के ही स्कोर पर पाकिस्तान के 3 बल्लेबाजों को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया था। पाकिस्तान की टीम अपने घुटनों पर आ गई थी। बाबर आजम इस मुकाबले में बिना खाता खोले पवेलियन लौट गए। वहीं कप्तान शान मसूद भी केवल 6 रनों का योगदान दे सके। वहीं अब्दुल्ला शफीक भी केवल 2 रन बना पाए। लेकिन उसके बाद सऊद शकील और मोहम्मद Rizwan ने मिलकर टीम की पारी को संभाला। इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर शानदार बैटिंग की। बांग्लादेश की गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाते हुए वो दोनों नजर आए और टीम के स्कोर को तेजी से आगे बढ़ाया, टूटकर प्रहार करना शुरू कर दिया। पाकिस्तान की पारी संभल गई। दोनों बल्लेबाजों ने अर्धशतक ठोक दिया। इसके बाद भी दोनों खिलाड़ी रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। बांग्लादेश के गेंदबाजों पर जमकर हावी हो रहे थे और प्रचंड रूप में प्रहार करते हुए पहले सऊद शकील ने अपना शतक लगाया तो फिर मोहम्मद Rizwan कहां रुकने वाले थे। उन्होंने भी घातक अंदाज में बैटिंग कर टीम को संभाला और तूफानी शतक जड़ दिया और पाकिस्तान को मजबूत स्थिति में ला खड़ा कर दिया। पहले दिन पाकिस्तान इन दोनों बल्लेबाजों की बदौलत मजबूत स्थिति में आ चुका था। शतक लगाने के बाद मैच खत्म होने पर मोहम्मद Rizwan ने भावुक मन से ऐसा बयान दिया कि करोड़ों क्रिकेट प्रेमियों का दिल जीत लिया। साथ ही साथ हिंदुस्तान में भी तारीफ होने लगी और उनका बयान सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल होने लगा। तो चलिए अब हम आपको मोहम्मद Rizwan का वो बयान सुनाते हैं, क्या कुछ उन्होंने शतक लगाने के बाद कहा है। शतक लगाने के बाद भावुक मन से मोहम्मद Rizwan ने आगे बयान देते हुए कहा है कि टेस्ट मैच लंबे समय बाद खेलकर काफ़ी अच्छा लगा। बांग्लादेश ने भी बेहतरीन खेल दिखाया। हमारे बल्लेबाज शुरुआत में कुछ नहीं कर सके, लेकिन मैंने टीम की पारी को संभाला और टीम को मजबूत स्थिति में लाया। मुझे टीम के लिए रन बनाना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, लेकिन बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ जो कुछ भी हो रहा है वो बेहद गलत है। किसी भी जाति और धर्म के साथ ऐसा करना बिल्कुल गलत है। मैं इसके खिलाफ हूँ। बांग्लादेश में ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं इन चीज़ों की निंदा करता हूँ। भारत देश को देखिए, वहाँ हिंदू मुस्लिम हर धर्म मिलजुल कर रहते हैं, ये होना भी चाहिए। जब ये खबर मैंने सुनी थी तो मेरी आंखों से आंसू निकल गए थे।
ऐसे पापी जल्लादों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए और बड़ा एक्शन लेना चाहिए। बांग्लादेश सरकार ज़रूर इस पर कोई ठोस कदम उठाए। तो दोस्तों, देखा आपने कैसे मोहम्मद Rizwan शतक लगाने के बाद बौखला गए और बांग्लादेश में हुए हिंसा पर हैरान कर देने वाला बयान जारी कर दिया। लेकिन दोस्तों, अब आपको क्या लगता है, बांग्लादेश में जो कुछ भी हिंदुओं के साथ हो रहा है वो सही है या गलत? नीचे कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताइएगा और ऐसी ही शानदार खबरों के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब।
दोस्तों, अगर आप भी भारत और श्रीलंका के बीच तीसरे टेस्ट मैच के दूसरे दिन का रोमांचक घमासान देखने के लिए उत्साहित हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत और श्रीलंका के बीच दूसरे दिन का मैच हुआ शुरू। चौकों की बरसात करके रोहित शर्मा ने पहुंचा दिया स्कोर को 500 रन के पार। आखिरकार क्या चल रहा है टीम इंडिया का स्कोर? क्या रोहित शर्मा पहुंच गए हैं अपने दोहरे शतक के करीब? सब कुछ हम आपको वीडियो में भारत की बल्लेबाजी लाइव दिखाने जा रहे हैं, जिसमें श्रीलंका की धज्जियां उड़ती हुई साफ नजर आ रही हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि भारत और श्रीलंका में से कौन सी टीम दूसरे दिन का मैच अपने नाम करेगी? अपनी कीमती राय नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आपका समय ज्यादा ना लेते हुए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, जैसा कि आप सभी तो जानते ही हैं कि भारत और श्रीलंका के बीच सारी टेस्ट सीरीज का पहला मुकाबला तो ड्रॉ रहा, लेकिन दूसरे टेस्ट मैच में टीम इंडिया ने तगड़ी वापसी करते हुए श्रीलंका को केवल 3 दिनों में ही मसल कर रख दिया। इसके बाद अब दूसरे टेस्ट का घमासान शुरू हो चुका है, जहां भारत और श्रीलंका के बीच दूसरा test match R Premadasa international stadium पर खेला जा रहा है। और दोस्तों, इस मुकाबले की शुरुआत भारतीय कप्तान रोहित शर्मा के टॉस जीतने के साथ हुई, जहां उन्होंने पिच की भलीभांति भांपते हुए सबसे पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। हालांकि दोस्तों, पहले दिन टीम इंडिया ने 3 बड़े विकेट गिरा चुके थे और भारत की टीम काफी ज्यादा दबाव में नजर आ रही थी। लेकिन दोस्तों, टीम इंडिया के खिलाड़ियों ने अपने आप को संभाला और जैसे तैसे करके रोहित शर्मा ने विराट कोहली के साथ मिलकर शतकीय साझेदारी की। इस दौरान दोनों बल्लेबाजों का पूरा फोकस बस इसी बात पर था कि अपनी टीम को यहां कम से कम 300-400 रन के पार लेकर जाया जाए, तभी मैच में बात बन पाएगी। और दोस्तों, यहां पर विराट कोहली ने जहां 98 रन बनाकर भारतीय टीम को इस मुश्किल पिच पर बचाया, और दोस्तों यहां पर जैसे ही विराट कोहली 98 रन पर पहुंचे थे तभी विश्वा फर्नांडो ने उनको अपने जाल में फंसा लिया था। और वहां विराट कोहली का विकेट जब पहले दिन गिरा तो फिर रोहित शर्मा और सरफराज खान ने दिन का खेल समाप्त होने तक बल्लेबाजी को आगे जारी रखा और यहां टीम इंडिया ने अब 5 विकेट गंवाकर 404 रन पहले दिन के मुकाबले में बनाए थे। और आज दूसरे दिन भारतीय टीम जब बल्लेबाजी के लिए उतरी तो रोहित शर्मा ने 152 रन से आगे खेलना शुरू किया तो सरफराज खान ने 96 रन से आगे अपनी बल्लेबाजी जारी रखी। अब दोस्तों, यहां इन दोनों बल्लेबाजों पर पूरा दारोमदार था कि अपनी टीम को कैसे भी करके 500 रन के पार लेकर जाया जाए। और दोस्तों, आज दूसरे दिन का मैच जब शुरू हुआ तो रोहित शर्मा और सरफराज खान ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए स्कोर को 500 रनों के पार पहुंचा दिया था। और रोहित शर्मा फिलहाल 183 रन बनाकर नाबाद खेल रहे हैं। और दोस्तों, यहाँ पर रोहित शर्मा से हर किसी को यही उम्मीद है कि वो इस मुकाबले में दोहरा शतक जरूर लगाएंगे और अगर ऐसा रोहित शर्मा कर देते हैं तो टीम इंडिया के लिए वो एक और दोहरा शतक जड़ने वाले बल्लेबाज बन जाएंगे टेस्ट क्रिकेट में।
वहीं दोस्तों अगर आप प्लेइंग 11 टीम के बारे में आपको बता दें तो श्रीलंका की जो प्लेइंग 11 टीम खेल रही है उसमें निशान मधुशंका, दिमुथ करुणारत्ने जहां श्रीलंका के लिए ओपनिंग क्रम में तहलका मचाते हुए हमें नजर आएंगे, तो मध्य क्रम में कुशल मेंडिस, एंजेलो मैथ्यूज, दिनेश चांदीमल और धनंजय सिल्वा जैसे खूंखार बल्लेबाज हैं जो टीम इंडिया के लिए खतरा बन सकते हैं। ऑलराउंड डिपार्टमेंट में कमिंडू मेंडिस, प्रभात जयसूर्या, विश्वा फर्नांडो और असिता फर्नांडो गेंद और बल्ले दोनों से मैच पलटने में माहिर हैं। तो तेज गेंदबाजी डिपार्टमेंट में सबसे बड़े हथियार लाहिरू कुमार शामिल हैं। तो वहीं भारत की प्लेइंग 11 टीम में भी कई बड़े बदलाव रोहित शर्मा ने इसीलिए किए थे कि अपनी बल्लेबाजी को इंप्रूव करने के लिए यहां पर रोहित शर्मा, विराट कोहली, ऋषभ पंत, यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल और सरफराज खान को मौका मिला है। तो वहीं ऑलराउंड डिपार्टमेंट में रवि जडेजा, अक्षर पटेल और रविचंद्रन अश्विन टीम इंडिया की बैकबोन है। तो वहीं गेंदबाजी डिपार्टमेंट की मोहम्मद शमी, जसप्रीत बुमराह और कुलदीप यादव के मजबूत कंधों पर सौंपी गई है। तो ऐसे में दोस्तों यही है प्लेइंग 11 टीम है भारत और श्रीलंका की, जो कि आज खेल रही है दूसरे दिन के मुकाबले में। हालांकि दोस्तों अब ये देखना बेहद ही दिलचस्प रहेगा कि रोहित शर्मा अपनी टीम को यहां से कितना आगे तक ले जा पाते हैं। और अगर भारत ने श्रीलंका के पहले पारी में 600 के करीब रन बना दिए तो भारत की टीम को काफी अच्छी खासी बढ़त हासिल हो जाएगी और टीम इंडिया इस मुकाबले में वापसी करते हुए ताबड़तोड़ अंदाज में जीत हासिल करेगी, जो सभी चाहते हैं। पिछले मैच में केवल 9 रनों के भीतर भारत जीता था, तो ऐसा नहीं बल्कि बड़े अंतर से ये मैच भारत को जीतना है। तो ऐसे में दोस्तों अब आप सभी की क्या राय है भारतीय टीम की ऐसी दमदार बल्लेबाजी को देख लेने के बाद, और आप टीम इंडिया के बल्लेबाजों को 10 में से कितने नंबर देंगे, अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आप भी हार्दिक पांड्या और रिंकू सिंह को दुनिया का सबसे खतरनाक बल्लेबाज मानते हैं तो हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों भारत और बांग्लादेश के बीच खेले गए पहले T20 match में सुपर ओवर ने तो हर किसी को दांतों तले उंगली दबाने पर मजबूर कर दिया। ऐसा मुकाबला खेला गया कि हर किसी की आंखें फटी की फटी रह गई। तो आखिर कैसे सूर्यकुमार यादव, यशस्वी जायसवाल की खतरनाक बल्लेबाजी से मुकाबला हुआ बराबरी पर समाप्त। फिर ऐसा क्या हुआ कुछ सुपर ओवर में जिसने तो क्रिकेट इतिहास को पलट कर रख दिया। तो आखिर जब जीत के लिए भारत को चाहिए थे 22 रन, नामुमकिन थी इंडिया की जीत, तब रिंकू सिंह और हार्दिक पांड्या ने किया ऐसा चमत्कार। उनकी धाकड़ बल्लेबाजी से लेकर इस रोमांचक मुकाबले की पूरी हाईलाइट तो हम आपको जरूर दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है हार्दिक पांड्या और रिंकू सिंह में कौन है सबसे खतरनाक खिलाड़ी, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों T20 series में श्रीलंका को 3-0 से हराने के बाद भारतीय टीम अब बांग्लादेश से सामना करने वाली है। दोनों टीमों के बीच 3 मैचों की T20 series खेलना है। इस दौरे के लिए T20 series में कप्तान एक बार फिर सूर्यकुमार यादव को बनाया गया है। आपको बता दें सूर्यकुमार यादव ने पहले मैच में टॉस जीतकर पहले बांग्लादेश को बल्लेबाजी करने के लिए आमंत्रित किया। बांग्लादेश की टीम ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए अपने 4 विकेट खोकर टीम इंडिया के सामने 20 ओवर में 208 रनों का पहाड़ जैसा लक्ष्य खड़ा कर दिया। टीम की तरफ से लिटन दास ने सबसे अधिक रन 82 रनों के पार खेली। वहीं भारत की तरफ से अर्शदीप सिंह और हार्दिक पांड्या ने 2-2 विकेट अपने नाम किए।
इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी टीम इंडिया की शुरुआत बेहद शानदार हुई। यशस्वी जायसवाल और अभिषेक शर्मा ने मिलकर बांग्लादेश के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ा दी। 6 ओवर में ही टीम के स्कोर को 50 रनों तक पहुंचा दिया, लेकिन बांग्लादेश की तरफ से मुस्तफिजुर रहमान ने मैच को पलट दिया। पहले अभिषेक शर्मा को अपना शिकार बनाया और फिर अगले ओवर में ऋतुराज गायकवाड़ को पवेलियन का रास्ता दिखाकर इंडिया की कमर तोड़ दी। लेकिन उसके बाद यशस्वी जायसवाल के साथ साथ सूर्यकुमार यादव ने टीम की पारी संभाली। इन दोनों बल्लेबाजों ने मैदान पर तांडव मचाया और टीम को जीत की दहलीज तक पहुंचाया, लेकिन सूर्यकुमार यादव भी अपना विकेट गंवा बैठे। उसके बाद यशस्वी जायसवाल और रिंकू सिंह के मैच को पलट दिया। जहां यह मुकाबला बांग्लादेश जीत रही थी, उस मुकाबले को इन दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर बराबरी पर लाकर खड़ा कर दिया। यह देखकर भारतीय खेमा खुशी से झूम उठा, लेकिन रोमांच और बढ़ चुका था। पहले T20 match में ऐसा रोमांच देखकर हर किसी के रोंगटे खड़े हो गए थे, लेकिन अभी तक विजेता नहीं मिल पाया था। 240 गेंद खेलने के बाद भी हमें चैंपियन की तलाश थी, जिसके बाद दोनों एम्पायर और कप्तानों ने मिलकर डिसीजन लिया कि एक एक ओवर को सुपर ओवर मुकाबला खेला जाए। उसके बाद दोनों टीमें तैयार हुई और फिर एक बार बांग्लादेश को सुपर ओवर में भी बल्लेबाजी करने का मौका मिल गया और मैदान पर बल्लेबाजी करने आए लिटन दास और शाकिब अल हसन। एक बार फिर इन दोनों बल्लेबाजों ने अपनी टीम को मुश्किल घड़ी से निकलने का काम किया और भारत की तरफ से गेंदबाजी कर।